यह है कालंगुट मार्केट और यह तो पूरा फुल है मैंसे यह तो हमें लग रहा था कि कोई यही नहीं और यहां पर आके लग रहा है कि बहुत भीड़ है सब्सक्राइब करते हैं तो देखो इतनी महनत कोई नहीं करने वाला कि बारिस में भी आपको अगवाड़ा फोर्ट लेका आ गया अभी हम आए वे अगवाड़ा फोर्ट और गाड़े इदर पार्क कर रखी है बारिस रूकी नहीं अभी तक जैसे कि आपने पिछली विलोग में देखा होगा कि बहुत ज्यादा बारिस हो रही थी नौर्थ में और ये नौर्थ से सेकेंड विलोग है मेरा तो बारिस अभी रूकी नहीं है तो मैं सोचा के क्योंगा बरसात का नज़या भी लिया जाए और कपड़े भी नागी लेओं तो ज्छाता ले लें तो सोचा के छाते के साथ में विलोग करते हैं चलो कोई नी दिखानी है चीजे तो दिखानी है यह से तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो पहले आपको दिखाउंगा और यहां पर मौर भी काफी घूम रहे है वह देखो जाने तो यह यहां पर काफी मिलेंगे आपको देखने को तो चलो श्टार्ट करते हैं वीडियो तो यह है ना अगवाड़ा फोर्ट है इदर और यह पीछे से एंट्री है आगे से बट हम आगे आगे तें बिल्कुल एंड में इदर है लाइट हाउस बना हुआ आगे जाके और यह इदर की तरह पर आपको पूरा फोर्ट मिलेगा यहाँ पर जाना एलाउड नहीं होता है यूजवली वहाँ पर फोर्ट के उपर जाके उधर देख रहेते हैं पर यह इदर हम फर्स टाइम आए तो हमें अच्छा लगा देखने में तो सोचा के क्यों ना दिखाये जाए यह इदर पूरा दिवार टाइप बनी हुई है और इसके साइड में कुछ वह बना हुआ है यह बहुत गहरा नाला टाइप का चारो तरह इसके और आगे है लाइट हाउस यह सामने आपको दिख रहा होगा इसके बैक साइड में तो ग तो सोचा के चलो कुछ ना कुछ तो दिखाऊं जब आएं इतनी दूर तो चलके और मोनीका सब अंदर बैठे हुए अक्षु भी अंदर है वो दोना अंदर ही मस्ती कर रहे हैं पूछ रहा हूं कैसा लग रहा है अच्छा अंदर बैठके पिग्निक हो रही है ना मैं बाहर बिलोगिंग कर रहा हूं इन्हों बोला कि आप ही करो बस हमें नहीं आना बाहर तो गेट बंद कर दूरना मेरी सीट भीगेगी सबसे ज्यादा एक दो और गाड़ी आ रही है इदर आ रहे है एक दो लोग तो यह है में गेट अगवाड़ा फोर्ट का और सामने लिखा है नो एंट्री लोग डाउन की वेशा है यहां पर पूरा जो है बंद है और यह इदर पूरा फोर्ट है तो चलो कोई नहीं गूमने आए इधर की अब भी एक रोड़ जा रहा है कहीं पर यह तो रोड़ तो यहां का सीनी खाई और इसके पीछे सी है पूरा बहुत बढ़या लोकेसा ने यह भी गूमने के लिए कंडोलेम से 6 किलो मिटर है तो आप इजी ली आ सकते हो स्कूटी से भी पर ऐसे मोसम में आप ना इसकूटी है यहां से मार्केट इस्टार्ट हो जाता है कंडलीम के पास काई मार्केट है एक रेश्टर वाल का खुला हुआ है बाकी अभी पारीस में बाहर तो जाने का मोडी नहीं हो रहा है और कुछ चोटी मोटी सोप और खुली हुए है बहुत ज्यादा नहीं खुला हुआ मगर वाओ गाणी देखो कितनी मस्त है और बिलकुल सट आगे लगा रखती थी यह इधर भी सब बन्न है भी यह सारे रेष्ट्रो इधर दोनों साइड में रेष्ट्रो पड़ते हैं वो खुले होते थे बिलकुल अब यह सब बंद है यह कुछ एक दो खुले हो गए बट ज्यादा यहां पर बेड़ बार तो बिलकुल भी नहीं है फुला बारीस की वेसे भी कम लग रहा है और वेसे भ हमें एक दो यह कपड़ो उपड़ों की सोप है बस जो खुली हुई है और लाश्टाइम दिखा के गए थे हम इधर भी यह देखो इधर चर्च है तो आज कभी लोग यह ऐसी दिखाना पड़ेगा गाड़ी के अंदर सी हमें लग रहा है क्योंकि बहार का तो निकलने का हो है जो इह हो पानी हे हो आगा अगे उपार इह वह बंदि और माय की प्लेस भी यह पिशॉर्ट में नोर्थ में नोर्थ बार बारिस में नोर्थ कैसा लग रहा है पहली वा मनॉंकिछ रहा है बन्ना नोर्थ में जब भी हम आए Kenneth जो गर्मी, दूप वही देखते थे, बऊधा बुद कम. आप पानी कम हो गया, पानी कम हो गया. यह पानी कम हो गया है. रोड पे एक दो, इतना सुनसान भी पहली बारी देख है मैं लेकश ह मैं सो आपरेल में तब भी इतना सुनसान नहीं था. तो भी बहुत था अभी यह मेन मार्केट चला है केंडोलिम कुछ खुला हुआ है कुछ बंद है सोप्स वगरा खुली हुई है जो नॉर्मल है रेश्टोर जादा तर बंद है यह रोड निकल जाता है यहां से केंडोलिम के साइड से और यह सीधा पोचता है पंजीम यह बेतिम यह भी यहां पर आएगा न्यूटन तो न्यूटन से ही कुछ खरीदना पड़ेगा समान मोनिका को क्या चाहिए यह पीजा बेस चीज तो यह इस तरह का मार्केट है देख लो आप देखते जाओ गोवा कैसा लग रहा है यह इदर खुना हुआ है देखो फूरा डेल्फिनो सब बंद है न्यूटन जादत जहां पर यहां पर फेमस होते है फिशर मेंस को अभी यह हाई यह केंडोली में मार्केट चला है थोड़ा सा आगे से जाएंगे तो फिर स्टार्ट होगा हमारा यह यह इस पार्किंग के लिए जगा नहीं मिलती थी हमें वेट करना होता था कि पार्किंग कहां लगानी है चलो इतने साहिद बारिस रुख जाए इतने समान खरीद लेते हैं तो फोपिंग अपनी डन हो गई है काफी समान ले लिया पीड़ा का समान लिया है आज मोनीका पी मोगा कैसे छोड़ सकती है और चीजे की बात करें तो बहुत ज्यादा नहीं खुली हुई है कुछ रश्टों खुले हुए है यही पर बीच रोड पे अभी बीच साइट चलते हैं अच्छा यह हुआ है कि बरसात हलकी हुई है थोड़ी तो अभी बहुत हलकी बुंदे पूम का आएंगे मगर दिखा के लाएंगे महाँ पर भी तो अभी ट्रैफिक भी दिखने लगा है थोड़ा जैसी बरसात रुकी और टूरिष्ट बहुत कम है ज्यादा नहीं है उतने बहुत कम है यह है कालंगुट मार्केट और यह तो पूरा फुल है तो हमें लग रहा अधा के कोई है ही नहीं और यहां पाके लग रहा है कि बहुत भीड़ है अन्दर मार्की टूरियो सारी पिश्क्राइब मतलब गाड़ी पार्क करने के लिए जगा नहीं है इतनी भीड़ है इदर अभी कुछ हुचीड हुई पर फिर भी काफी रस्त लग रहा है तर देख है बहुत ज्यादा तो नहीं है तो यह इस तरह का है आप देख सकते हैं इसी कंडिशन है खुला है इदर की चीज़ है यहां पर थोड़ा यह पहुच गए हम बीच बीच पर भीड़ नहीं है बाकी तो सब जगे भीड़ है हाँ इदर की तरफ इस सामने बीच है सीसा नीचे करकी दिखायता हूं उस सामने विल्कुल पूरा बीच ही है और लोग नहीं है बॉट इदर की तरफ देखो पूरा खाली पड़ा है ऑंपर तो अंदर हम नहीं जांबंगा निकल ना है जल्दी यहां से तो इदर अभी हमने खाया है खाना प्लासा ज्यादा नहीं खाया थोड़ा सा कहा था जहाएं बलक्त तो उडपी खुला है एक-डोर रेस् तो अभी हम निकल रहे हैं और वोरिम की तरफ तो अभी निकल गए हम यहां से और वोरिम की तरफ जा रहे हैं और अगर बात करूं क्या क्या खुला है क्या क्या बंद है तो देखो बीच के बीच में आप ऐसे बीच तक जा सकते हो गूमने पर पानी के अंदर नहीं जा सकते बिकाज बहुत रहा है और अलाउट भी नहीं होता और मार्केट भी मतलब खुला है कलंगूट साइड तो 50 पुला है हां कह सकते हो आपको ऐसा है कि मतल अब जाए तो थोड़ा भी खाया तो उधर खाने को मिला बाकी चैनलिम साइड यह उपर उपर कम है कैनलिम साइड हां थोड़ा कम है उपर कालंगूट साइड थोड़ा जाद है कि सब्सक्राइड वीडियो अच्छी लगी होगी आज मोनिका हैं इंडिंग कर रही है वीड सब्सक्राइड चला हूं तेज तो अभी मिलते हैं नेक्स्ट विलोग में जो होगा पॉर्वरी मुदर की मार्केट और मॉल बगैरा सारा कुछ उसमें दिखाते हैं आपको चलो मिलते हैं अगली वीडियो में तिल देन टेक केर बाए बाए